Hello students of class 4. Today we are here with chapter 20 Eating Together. Eating together means जब सब मिलजुल कर एक साथ खाना खाते हैं तो उसे ईटिंग टुगेदर कहते हैं। ये चैप्टर इसी पर आधारित है। जैसा कि आप लोगों ने इस चैप्टर में देखा, जब सभी लोग एक साथ बैठकर खाना खाते हैं तो कितना अच्छा लगता है। सब लोग को बहुत आनंद आता है, चाहे वो ओकेजन कुछ भी हो, किसी का बर्थडे हो, मैरिज सेरेमनी हो या फेस्टि या फेस्टिवल हो, जैसा कि इस चैप्टर में बताया गया है बिहू के बारे में, या फिर मिड डे मील ही क्यों ना हो, वो हमेशा अच्छा ही होता है। Mid day meal central government के द्वारा चलाई गई एक स्कीम है, जिसके ज़रिए स्कूल में पढ़ रहे छोटी आयु के बच्चों को पोषक भोजन खाने के लिए दिया जाता है। ये स्कीम काफ़ी सालों से हमारे देश में चल रही है और इस स्कीम को हर स्टेट के सरकारी स्कूल में चलाया जा रहा है। इस स्कीम के तहत हर रोज़ करोड़ों बच्चों को स्कूल में भोजन करवाया जाता है। देखते हैं मिड डे मील स्कीम के बारे में कुछ जानकारी, जैसे ये स्कीम कब शुरू की गई, किसके द्वारा शुरू की गई, किसके लिए शुरू की गई, किस मंत्रालय के अधीन ये स्कीम चल रही है। तो बच्चों, ये स्कीम कब शुरू की गई? तो ये साल 1995 में शुरू की गई। किसके द्वारा शुरू की गई ये स्कीम? केंद्र सरकार यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा। किसके मंत्रालय के अधीन ये चल रही है ये स्कीम? मानव संसाधन विकास मंत्रालय यानी कि एमएचआरडी मिनिस्ट्री के अंदर। किसके लिए शुरू की गई स्कीम? बच्चों के लिए। Mid day meal in the sense जो स्कूल में खाना मिलता है जिसमें सारे बच्चे मिलकर एक साथ बैठकर खाना खाते हैं, उसे मिड डे मील कहा जाता है। मिड डे मील का मतलब है जो गवर्नमेंट स्कूल होते हैं, मतलब कि जो सरकारी स्कूल होते हैं, वहाँ पर सरकार द्वारा सभी बच्चों को खाना दिया जाता है जो कि स्कूल में ही बनता है। वहाँ जो बच्चे हैं वो घर से लंच लेकर नहीं आते हैं और जब लंच टाइम होता है तो बच्चे लाइन में खड़े हो जाते हैं और जो भी फ्रेश खाना बनता है वो उनको मिलता है। सारे बच्चे एक साथ मिलकर बैठकर खाना खाते हैं। मिड डे मील भी एक पार्टी की तरह होती है बच्चों के लिए, क्योंकि सारे बच्चे एक साथ मिलकर खाना खाते हैं। कभी-कभी स्कूल के दीवारों पर लंच चार्ट यानी कि मेन्यू लगा रहता है कि किस दिन क्या मिलेगा। लेकिन होता क्या है बच्चों, कभी-कभी खाना अच्छा नहीं मिलता है। इन दी सेंस कभी-कभी खाने में कंकर मिल जाता है तो रोटी कच्ची रह जाती है, दाल ठीक से मिक्स नहीं हो पाता है, तो बच्चे खाना बनाने वाले को या फिर सर या मैडम जो होते हैं जिनको कि ये रिस्पॉन्सिबिलिटी दी जाती है खाना चेक करने की, उनको कंप्लेन कर देते हैं, तो वो लोग खाना सही से पकाते हैं। ये सुविधा पहले गवर्नमेंट स्कूल में नहीं थी। सुविधा क्यों दी गई बच्चों? पहले क्या होता था कि कुछ बच्चे जिन्हें खाना नहीं मिलता था वे खाली पेट ही स्कूल आते थे, तो क्या होता था, भूख लगे रहने के कारण बच्चे ठीक से पढ़ाई नहीं कर पाते थे। आप सोचो बच्चों, जब आपको भूख लगी होगी, पेट खाली होगा, तो आपका दिमाग कैसे काम करेगा, तो आप कैसे पढ़ाई करेंगे? तो सरकार ने रूल निकाला कि जो भी गवर्नमेंट स्कूल है, प्राइमरी क्लास तक जो छोटे बच्चे हैं उनको खाना मुफ्त मिलेगा। तो इस तरह से स्कूल में खाना फ्री में दिया जाने लगा। खाना स्कूल में ही बनता है और वहीं डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाता है। इस खाने को मिड डे मील नाम दिया गया है। मिड डे मीन्स दिन का आधा यानी कि दोपहर, और मील मीन्स भोजन यानी खाना, यानी कि दोपहर का खाना। देश के सभी सरकारी स्कूलों में ये खाना दिया जाता है और ये रूल बनाया गया है कि एट्थ क्लास तक के सभी बच्चों को फ्री, फ्रेश तथा गर्म खाना स्कूलों में दिया जाएगा। ये सभी बच्चों का अधिकार है। यदि किसी बच्चे को खाना नहीं मिलता है तो वे कंप्लेन कर सकते हैं। तो बच्चों, हम लोग कंट्रीब्यूशन के बारे में देखते हैं कि ये स्कीम कैसे चलता है। सेंट्रल गवर्नमेंट यानी केंद्र सरकार भोजन के लिए अनाज और वित्त पोषण, वित्त पोषण मीन्स फाइनेंसिंग प्रदान करती है, जबकि संघीय और राज्य सर, सरकारों द्वारा सुविधाओं, परिवहन और श्रम की लागत का खर्चा उठाया जाता है। तो ये था बच्चों हमारा आज का कंटेंट्स एमडीएम यानी कि mid day meal. That's all for today. Thank you.